Hello and welcome to Loveneesh sir की क्लास। आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 40, जो कि कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है सामाजिक विज्ञान से और इसमें हम पाठ संघवाद की पुनरावृत्ति करेंगे, वो भी बहुविकल्पीय प्रश्नों के माध्यम से। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। दिए गए अनुच्छेद को पढ़िए और पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। संघीय सरकारें दो या अधिक स्तरों वाली होती हैं। हमने अपने देश में दो स्तरों वाली सरकार की चर्चा की है, पर भारत जैसे विशाल देश में सिर्फ दो स्तर पर शासन व्यवस्था से ही बढ़िया शासन नहीं चल सकता। भारत के प्रांत यूरोप के स्वतंत्र देशों से भी बड़े हैं, यानी जो भारत के राज्य हैं ना, वो यूरोप के जो देश हैं उनसे भी कई देशों से तो बहुत बड़े बड़े राज्य हैं। भारत के अनेक राज्य खुद भी अंदरूनी तौर पर विविधताओं से भरे हैं, यानी हर राज्य में भी बहुत सारी विविधताएं हैं। इस प्रकार इन राज्यों में भी सत्ता को बांटने की जरूरत महसूस की गई। भारत में संघीय सत्ता की साझेदारी तीन स्तरों पर करने की जरूरत है, जिसमें तीसरा स्तर स्थानीय सरकारों का हो और ये प्रांतीय स्तर की सरकार के नीचे हो। भारत में सत्ता के विकेंद्रीकरण के पीछे यही तर्क दिया गया। इसके फलस्वरूप तीन स्तरों की सरकार का संघीय ढांचा सामने आया, जिसमें तीसरे स्तर को स्थानीय शासन कहा जाता है। याद रखना, जब केंद्र और राज्य सरकार से शक्तियां लेकर स्थानीय सरकारों को दी जाती है तो इसे सत्ता का विकेंद्रीकरण कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। विकेंद्रीकरण के पीछे बुनियादी सोच यह है कि अनेक मुद्दों और समस्याओं का निपटारा स्थानीय स्तर पर ही बढ़िया ढंग से हो सकता है। लोगों को अपने इलाके की समस्याओं की बेहतर समझ होती है और लोगों को इस बात की भी अच्छी जानकारी होती है कि पैसा कहाँ खर्च किया जाए और चीज़ों का अधिक कुशलता से उपयोग किस तरह किया जा सकता है। इसके अलावा स्थानीय स्तर पर लोगों को फैसलों में सीधे भागीदार बनाना भी संभव हो जाता है। इससे लोकतांत्रिक भागीदारी की आदत पड़ती है। स्थानीय सरकारों की स्थापना स्वशासन के लोकतांत्रिक सिद्धांत को वास्तविक बनाने का सबसे अच्छा तरीका है। चलिए अब हम चल रहे हैं प्रश्नोत्तर पर। पहला प्रश्न है कि भारत में शासन के तीसरे स्तर को क्या कहा जाता है? केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार या उपरोक्त में से कोई नहीं? सही उत्तर है स्थानीय सरकार। दूसरा है, संघीय सरकार प्राय कितने स्तर की सरकार, संघीय सरकार प्राय कितने स्तर की होती है? 1, 2, 0 या उपरोक्त में से कोई नहीं? तो सही उत्तर है बी, 2 स्तर की होती है प्राय।
फिर तीसरा है, भारत में सत्ता का विकेंद्रीकरण किस प्रकार किया गया है? राज्य सरकार से शक्ति लेकर केंद्र सरकार को दी जाती है या केंद्र सरकार से शक्ति लेकर राज्य सरकार को दी जाती है, केंद्र और राज्य सरकार से शक्ति लेकर स्थानीय सरकार को दी जाती है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है सी। फिर इसके बाद चौथा प्रश्न नंबर 4 है, विकेंद्रीकरण के पीछे बुनियादी सोच क्या है? अनेक मुद्दों और समस्याओं का निपटारा स्थानीय स्तर पर बढ़िया ढंग से हो सकता है। लोगों को अपने इलाके की समस्याओं की बेहतर समझ होती है। स्थानीय स्तर पर लोगों को फैसलों में सीधे भागीदार बनाया जा सकता है। उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी। फिर पांचवा है, भारत में विकेंद्रीकरण के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? गांवों में ग्राम पंचायत की स्थापना की गई, शहरों में नगर पालिका की स्थापना की गई, ए और बी दोनों या ए और बी में से कोई भी नहीं। तो सही उत्तर है सी, ए और बी दोनों। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय, खासतौर से स्कूल जाते समय अपना मास्क अवश्य लगाएं और नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोते रहिए। और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण जरूर लगवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।